तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को देखते हैं। How did the rain come as predict by Lencho and how did he receive? जो Lencho ने प्रेडिक्ट किया था तो रेन को कैसे वो रिसीव करता है। ओके, तो चलिए आंसर को देखते हैं। How did the rain come, बारिश कैसे आती है, जैसे उसने प्रेडिक्ट किया था क्या वैसे आती है बारिश, और वो बारिश को कैसे रिसीव करता है। ओके, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। Lencho's wife was preparing supper dinner. Okay, जो Lencho की वाइफ थी वो सपर तैयार कर रही थी, यानी रात का खाना तैयार कर रही थी। The older boys were working in the field, जो उसके बड़े बच्चे थे वो खेत में काम कर रहे थे। It was during the meal, वो मील का समय था। Okay, in the north east huge mountain of clouds could be seen approaching, और जो नॉर्थ ईस्ट का माउंटेन था वो वहाँ के जो बादल थे वो बहुत डार्कन हो चुके थे और वो दिखने में लग रहा था बारिश आ सकती है। Then as Lencho had predicted, और जैसा Lencho ने प्रेडिक्ट किया था, big drops of rain began to fall, और जैसा उसने सोचा था वैसा ही हुआ और बड़े-बड़े बूंदे गिरने लगी। Lencho went out to have the pleasure of feeling the rain on his body, और Lencho बाहर आता है और बारिश की जो फीलिंग है वो लेता है। To him the rain drops were like a new coins, और फिर वो रेन ड्रॉप्स को कॉइन से कंपेयर करता है। ओके बच्चों, तो यहाँ पे एक बार और आंसर को देख लेते हैं। जो उसकी वाइफ है वो सपर प्रिपेयर कर रही होती है, जो बड़े बच्चे होते हैं वो खेत में काम कर रहे होते हैं, और जो बादल होते हैं वो बहुत ब्लैक हो गए होते हैं यानी डार्कन हो गए होते हैं। और फिर थोड़ी ही देर में जैसा Lencho ने प्रेडिक्ट किया था बड़े-बड़े बूंदे पड़ने लग जाते हैं और फिर Lencho बाहर निकल के आता है और बारिश की जो फीलिंग है वो लेता है। और फिर क्या होता है, जो बारिश की बूंदें हैं वो बारिश की बूंदों को न्यू कॉइन से कंपेयर करता है। ओके बच्चों, तो इसमें कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछें। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।